हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड के सब्जेक्ट इंग्लिश की वीक नंबर फोर की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि EDMC के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट में टॉपिक है Nina and the baby sparrow. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Question one is match these sentences with suitable picture. बच्चों, यहाँ पर कुछ पिक्चर्स दी गई हैं, तो हमें यहाँ पर सुटेबल यानी कि जो सही पिक्चर हैं, जो मैच करती हों, उनसे हमें यहाँ पर मैचिंग करनी है। फर्स्ट सेंटेंस है we use these is our classroom. हम इन्हें कहाँ पर यूज़ करते हैं? अपनी क्लासरूम में। क्लासरूम में क्या यूज़ करते हैं? ब्लैक बोर्ड। यहाँ पर आप देख सकते हैं। Name of our national bird is, हमारी नेशनल बर्ड क्या है? तो नेशनल बर्ड जो है वो पीकॉक है, तो हम यहाँ पीकॉक पर इसे मैच करेंगे। नेक्स्ट है this is a beautiful fragrance. तो ये बहुत ही सुंदर इसकी क्या होती है? खुशबू होती है। तो किसकी होती है? गुलाब की। ये किसका फूल है? रोज का, यानी कि गुलाब। This animal has huge ears. इस एनिमल के बहुत बड़े बड़े कान होते हैं। तो कौन सा एनिमल है? एलिफेंट। तो हम इसे एलिफेंट से मैच करेंगे। नेक्स्ट है we peep out of our home through this. हम इसके द्वारा अपने घर से बाहर की तरफ झांकते हैं। तो बाहर की तरफ किसके द्वारा झांकते हैं? विंडो के द्वारा। आप यहाँ पर देख रहे हैं विंडो है, तो इससे हम इसकी मैचिंग करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है write words that rhyme with the words given below. बच्चों, हमें यहाँ पर उन वर्ड्स को लिखना है जो दिए गए वर्ड्स से राइम करते हैं, मैच करते हैं, उनकी समान तुकबंदी है। The first has been done for you. तो यहाँ पर पहला जो है आपके लिए किया गया है, जैसे कि ईट, चीट, सीट। तो ये ईट से मैच करते हैं। अब हमें लिखनी है डे के ray, hay, think, blink, sink, nest, rest, test. अब है question number three, match the words with their opposites. बच्चों, हमें यहाँ पर वर्ड्स को उनके अपोजिट्स यानी कि विलोम जो उल्टे होते हैं उन शब्दों से मैच करना है। आंट का अपोजिट क्या होता है? अंकल, तो इसे अंकल से मैच करेंगे। वरीड का, वरीड बोलते हैं चिंतित हो जाना, तो वरीड का अपोजिट है काम, काम मीन्स बोलते हैं शांत रहना। प्लम्प, प्लम्प का अपोजिट है थिन यानी कि पतला। नेक्स्ट है लवली, लवली का अपोजिट है अगली। क्वेश्चन है how do baby sparrow eat. जो बेबी स्पैरो है वो कैसे खाती है? Baby sparrow are fed by their parent into their beaks. Baby sparrow जो होते हैं उन्हें उनके पेरेंट्स के द्वारा बीक के द्वारा खिलाया जाता है।
बीक बोलते हैं चोंच को। अब है question number five, make a paper bird by following the step given below. नीचे दिए गए स्टेप्स को फॉलो करते हुए आपको पेपर की बर्ड बनानी है। You can watch a video for reference, link for video to be edit. तो बच्चों इसके लिए आप कोई वीडियो भी देख सकते हैं। स्टेप वन में आप एक पेपर लेंगे, स्टेप टू और थ्री में इस तरीके से फोल्ड करेंगे, स्टेप फोर में आप फिर पेपर को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अब है बच्चों स्टेप फाइव। स्टेप फाइव में फिर पेपर को एक साइड से फोल्ड करेंगे और नीचे की तरफ से ओपन करेंगे। स्टेप सिक्स में इस तरीके से आप पेपर को फोल्ड करेंगे और स्टेप सेवन में दोनों तरफ से ओपन कर देंगे और आपकी जो बर्ड है वो पेपर की बनकर तैयार है। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.